हेलो योगीज, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपको एक ऐसा योगासन बताने वाली हूँ जो आपकी बढ़ते हुई उम्र रोगतेगा जी हाँ, आपने बिल्कुर ठीक सुना जो आपकी बढ़ते हुई उम्र है, वो मानों रुख सी जाएगी हमारी एज कैसे पता चलती है? हमारे स्किन से, हमारा जो फेस होता है रिंकल, उसमें डाक सर्कल और उसमें जो जुर्या बढ़ जाती है और जो ग्लो चला जाता है, जिससे हमारी एज अगर जादा नहीं भी होती है तो भी जादा दिखने लगती है तो मैं आपको आज एक ऐसा योग असन बताने वाली हूँ जिसकी रेगुलर प्राक्टिस से आपके जो फेस का गलो है वो दुबारा बापिस आजाएगा जैसे एक बच्ची के फेस पे गलो होता है वैसा गलो आपके फेस पे बापिस आजाएगा और जो आपके डाक सर्कल जो एक्स्ट्रा फेट और जो रिंकल और ऐसी कोई भी अगर प्रॉब्लम है जिसे आपकी एज ज्यादा दिखती है बस इस एक आशन से आपकी वो सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी बस यह आशन आपको रोज करना है स्टाइडि इस आशन की आपको ठड़ी साकीट से करनी है फिर दीर दीर इसका टाइम ने जाके पाश मिनित तक आपको यह आशन रोज करना है एसा जब आप करने लगेंगे आप देखेंगे कुछ दिनों में जो आपके इसकीज है वो इतना ग्लो करने लगेगी कि बाकी सब तो छोड़े आप खुद नहीं विलीप कर पाएंगे कि बिना किसी chemical product की यूज़ करे हुए आपके skin इतना glow करने लगी तो इस आसन का नाम है सर्वांग आसन मैं बताती हूँ सर्वांग आसन करने का सही तरीका तो सर्वांग आसन करने के लिए सबसे पहले साव आसन में लेट रही है उसके बाद पैरों को फोल्ड करें और अपनी back को अपनी कबर को दोनों हाथों से support देते हुए पैरों को उपर करते हुए शोल्डर पे आ रहा है झाल करते हैं और धीरे धीरे इस तरीके से बापस और सर्वाव असन करने के बाद कम से कम 30 सेकंड या एक मिनिट का सभ असन जरूर ले क्योंकि जो पूरा ब्लड सर्कुलेशन होता है वो नीचे की तरफ फेस की तरफ आता है और तुरंट उठने से आपकी आख्यों पे असर पड़ेगा औ और आपको चक्कर भी आ सकते है और थीरे थीरे करवट लेके बैठ जाएंगे इस योग आसन के और भी बहुत सारे बैडिफित है जैसे कि आपका वेट लॉस में बहुत हैल्प करेगा आपकी आई साइड इंप्रूफ करेगा आपको हैर फॉल में हल्प करेगा इस आसन को बस रागुलर करें और इसके फायदे जो होंगे वो किसे मिरेकल से कम नहीं होंगे आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आन